नहीं कैसे निकल गया? अपनी माँ से भी पूछते होगे जोनी सिंस की मूवी देखी है अपनी बहन से भी पूछते होगे। मैं रिक्वेस्ट वाली नहीं कबूल करती जूते की नोक पे रखती हूँ। आगे बोलो।
अच्छा वजदान मुझे ये बताइए कि ये जॉनी सिंस है क्या चीज़? क्योंकि बहुत सारे लोगों को नहीं पता जैसे मुझे भी नहीं पता।
जोनी सिंस एक है। उसके बारे में सोशल मीडिया पे सोशल मीडिया पे काफ़ी इन हूँ मैं। कल मैं थी और मेरे साथ ये हुआ, अल्लाह ना करे वहाँ पे किसी बच्ची का जाता है, कोई प्रॉब्लम हो जाती है तो क्या मतलब है ये लोग कहेंगे कि इसको शो एंजॉय करने दो, देन फिर ये इसकी हम एंट्री बैन करेंगे या फिर हम इसको पुलिस के हवाले करेंगे।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ maria और आप देख रहे हैं today story. नाज़रीन, आज मेरे साथ एक ऐसी लड़की मौजूद है जो अपनी फैमिली के साथ कल emporium mall जाती हैं, वहाँ पे डिनर करती हैं, फ़ोटोशूट करती हैं और जब वापस आ रही होती हैं दो लड़के इनको हरास करते हैं। हरास किस तरह करते हैं वो आप ऑलरेडी वीडियो में देख चुके हैं। मज़ीद तफसीलात हम वजदान राव से जानते हैं, ये model भी हैं और टिकटॉकर भी हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप?
वालेकुम सलाम। अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ, आप बताएँ।
अल्लाह का शुक्र। वजदान राव, ये वाक़या क्या है, ये सारा क्या मामला हुआ, आप ज़रा तफसील से बताएं हमारे नाज़रीन को।
एक्चुअली कल रात नौ बजे मैं अपनी बहन और कज़न के साथ गई थी emporium mall. हमने वहाँ पे डिनर किया, फ़ोटोशूट कर रहे थे। जैसे ही मैं वापस आने लगी तो एक लड़के ने मुझे रोका, उसने पूछा सिनेमा किस तरफ है, तो मैंने इशारा किया कि इस साइड पे है। तो दूसरा लड़का था, उसने मुझसे कहा कि जोनी सिंस की मूवी जो है वो लगी है। अ, मुझे बहुत बुरा लगा। दूसरे ने, पहले वाले ने जिसे सिनेमे का पूछा था, उसने कहा कि मूवी कौन कौन सी लगी है। मैंने उससे कहा कि मुझे नहीं पता। अ, तो फिर पहले वाले से मैंने, जिसने मुझसे जोनी सिंस का कहा था, मैंने उससे कहा, मैंने कहा आप किसका पूछ रहे थे? मुझे लगा कि इसको शायद शर्म आ जाएगी या शर्मिंदा होगा और कहेगा कि मैं मुझसे गलती होगी, मेरे मुंह से निकल गया। उसने कहा जोनी सिंस का पूछ रहा हूँ, जोनी सिंस की मूवी लगी है। तो मुझे शदीद गुस्सा आया और बहुत बुरा लगा और वाज़ेह मुझे पता चल रहा था कि ये अ, मतलब हरासा करने की कोशिश की जा रही है कि ये लड़कियां अकेली हैं और इनसे मैं बदतमीज़ी करूं। तो मुझे शदीद गुस्सा आया, वहाँ पे मैंने एकदम चीखना शुरू कर दिया और मैंने उन्हें मैंने वहाँ पे लोगों को कहा कि काइंडली सिक्योरिटी गार्ड्स को बुलाया जाए। और वो एक लड़का जो था जिसने मुझसे पूछा था वो तो भाग गया, उसके दो दोस्त वहीं पे रहे और उन्हें मैंने नहीं जाने दिया। मैंने कहा आप लोग जहाँ पे जाओगे मैं आपके पीछे जाऊँगी और मैं आप लोगों को इस तरह बिल्कुल भी नहीं छोड़ने वाली। आप मुझे हरासा यहाँ पे कर रहे हो तो आप पता नहीं यहाँ पे कितनी लड़कियों को हरासा कर कर रहे होगे। तो काफ़ी देर के बाद, मतलब इतनी जल्दी भी सिक्योरिटी नहीं आई, काफ़ी देर के बाद सिक्योरिटी आई है। और सिक्योरिटी जब आई है तो उन्होंने कहा कि मैम ज़रा यहाँ पे ज़रा हंगामा हो रहा है, प्लीज़ आप हमारे साथ चलिए। जब मैं आगे आगे चल रही थी, तीन सिक्योरिटी गार्ड मेरे साथ चल रहे थे। थोड़ा सा आगे जाके जब पीछे पलट के देखा तो वो दो लड़के गायब थे। मतलब उनकी सिक्योरिटी का आलम ये था कि जिन पे नज़र रखनी है उन पे नज़र नहीं रखी, वो इधर उधर हो गए। थोड़ा सा तलाश करने के बाद उन्हें पता चला कि वो सिनेमा में जा, जा रहे हैं, तो ये गए हैं, उन्हें बुलाया। तो जो जिस लड़के ने बदतमीज़ी की थी, ये माफ़ी मांगना शुरू हो गया कि मैम हमें माफ़ कर दें, गलती हो गई ये वो। मैंने कहा जिसने बदतमीज़ी की थी आप उससे बुलाएं। उसे कॉल की है और उसे काफ़ी देर बाद वो आया है, फिर बैक साइड पे ले गए हैं। बैक साइड पे इन्होंने सिक्योरिटी गार्ड ने थोड़ी ये कोऑपरेट किया कि उसे समझाया है कि उसे बत, उससे काफ़ी सख्त अल्फाज में बात की कि आपको शर्म नहीं आती है कि आप लड़की से, अगर आपकी माँ बहन इनकी जगह होती तो फिर कोई और इस तरह बात करता तो आपको कैसा। तो वो आगे से मुझे माफ़ कर दे माफ़। और मैंने मैंने अपनी बहन को मोबाइल पहले ही पकड़ा दिया था, कहा था कि अगर किसी किस्म की कोई नाखुशगवार बात होती है तो तुम रिकॉर्ड कर सकती हो।
हरकत करते हैं या कोई ऐसी बातें करते हैं तो आप वीडियो रिकॉर्ड करें,
हाँ, वीडियो रिकॉर्ड कर लीजिएगा, तुम्हें डरने की ज़रूरत नहीं है, मैं बाद में देख लूँगी, सब मामला देख लूँगी। खैर जब उसने माफ़ी मांग ली, उन्होंने भी कहा मैम इसे छोड़ दें, लेकिन आ, मैं हैरान रह गई जब सिक्योरिटी गार्ड ने मुझे कहा कि मैम चले उन्होंने माफ़ी मांग ली है, लेकिन मैंने उन्हें कहा, ज़ोर इस बात पे दिया कि इनकी फ़ोटो लें, ठीक है, और इनका यहाँ पे दाखिला बंद करें।
एंट्री बैन कर
हाँ जी, क्योंकि यहाँ पे कई बेटियाँ बच्चियाँ आती हैं, वो अपने फैमिली के बगैर भी आती हैं, फैमिली के साथ भी आती हैं और लोगों को बुरा लग सकता है। अ, मैं बोली थी और बहुत से लोग नहीं बोलते हैं, लड़कियाँ चुप कर जाती हैं, कहती हैं कि छोड़ो, मिट्टी डालो, ये उनके घर वाले कहते हैं कि क्या हंगामा करना है। तो ये सब चीज़ें जो थी ना, इसकी वजह से मेरा मैं इसी बात पे ज़ोर दे रही थी कि इनकी एंट्री बैन करो। तो सिक्योरिटी गार्ड ने मुझे कहा कि मैम हम इनकी हमने इनकी तस्वीर ले ली है, आप वीडियो में भी देख सकते हैं, वो मुझे ये कह रहे हैं कि हमने वीडियो ले ली है लेकिन इनका आखिरी शो है, चल रहा है, तो प्लीज़ आप इन्हें जो है ना हम जाने देते हैं, ये शो देख लें, उसके बाद हम इनका दाखिला बंद कर देंगे। तो मतलब मुझे शदीद तरीन गुस्सा आया इस बात पे, और मैंने इन्हें सिक्योरिटी गार्ड को पहले कह दिया था आप खुद मामला देखेंगे या मैं वन फाइव पे कॉल करूँ, आप मुझसे ये उम्मीद मत रखें कि मैं चुप करके यहाँ पे जाऊँगी, मैं बिल्कुल भी चुप नहीं करूँगी। तो उन्होंने कहा मैम हमारी खुद की सिक्योरिटी है तो हम आपके साथ कोऑपरेट करूँगी। तो लेकिन जब आ, मैं आ गई हूँ और जब मैंने सोशल मीडिया पे ये वीडियो लगाई है कि ये सब कुछ मेरे साथ हुआ है, आप लोग मतलब थोड़ा सा चुकन्ना रहिए कि आपकी बहन बेटी के साथ ये मत हो। मुझसे किसी ने राब्ता भी किया, उन्होंने बताया है कि वो लड़के सिनेमा में गए हैं, मतलब लड़
वो गए हैं सिनेमा में। अच्छा वजदान, मुझे ये बताइए कि ये जॉनी सिंस है क्या चीज़, क्योंकि बहुत सारे लोगों को नहीं पता, जैसे मुझे भी नहीं पता, इस तरह बहुत सारे और भी जो हमारे व्यूवर्स हैं वो देख रहे होंगे, उनको पता नहीं क्या चल रहा होगा कि क्या चीज़ की बात चल रही है। तो आप ये ज़रा हमें क्लियर करें कि ये जॉनी सिंस की क्या बात थी, आपको इतना गुस्सा क्यों आया?
अच्छा, एक्चुअली बात ये है कि जब मैंने वीडियो लगाई सोशल मीडिया पे तो लोग भी इस बात को बड़ा कर रहे थे कि अगर ये इतनी शरीफ होती तो इसे जॉनी सिंस का ना पता होता, ये वो, इसका जॉनी सिंस का कैसे पता, इसकी गलती है। मतलब अगर मैं नरगिस के बारे में जानती हूँ, निदा चौधरी के बारे में, तो इसका ये मतलब नहीं है कि मैं उनके मुजरे देखती भी हूँ। मुझे पता है वो क्या करते हैं क्या नहीं करते हैं, ठीक है। तो जॉनी सिंस एक पोर्न स्टार है, उसके बारे में सोशल मीडिया पे सोशल मीडिया पे काफ़ी इन हूँ मैं। उसके बारे में काफ़ी मीम्स बनती हैं, लोग मज़ाक उड़ाते हैं उसका नाम, उसकी वीडियोज़ वगैरह और भी काफ़ी ज़्यादा उनका नाम लेके मज़ाक उड़ाया जाता है। तो लोगों को इस बात की बहुत ज़्यादा मतलब उन्हें एकदम से हो गए हाइपर के इसको पता कैसे है। मुझे पता था सोशल मीडिया से, वहाँ पे मीम्स बनती हैं तो मैं मैं भी सोशल मीडिया यूज़ करती हूँ, सब आगाही थी। इसका ये मतलब नहीं है कि मैं भी इन चीज़ों में इन्वॉल्व हूँ या कुछ है इस तरह का, ऐसा नहीं था। तो इस वजह से मुझे शदीद गुस्सा आया और मैंने उस लड़के को मौका भी दिया एक बार नहीं दो बार कि आप किसकी बात कर रहे हैं कि शायद उसे शर्मिंदगी हो जाए, उसे एहसास हो जाए, लेकिन उसे बिल्कुल भी एहसास नहीं हुआ कि ये पोर्न स्टार की मतलब पाकिस्तान के एक सिनेमा है, वहाँ पे आप एक पूछ रहे हो कि उस पोर्न स्टार
और एक प्रॉपर मॉल है जहाँ पे फैमिलीज़ जाती हैं, बच्चे भी जाते हैं और आप वहाँ पे एक लड़की को हरास कर रहे हो।
और ये सिक्योरिटी की मैं बात करूँ तो सिक्योरिटी कोई इतनी ख़ास अच्छी है भी नहीं यहाँ पे। यहाँ पे बाहर की तरफ जो होते हैं, जब फैमिली डेज़ होते हैं तो लड़के बाहर खड़े रहते हैं टोलियों की शक्ल में और वो लड़ जो लड़कियाँ होती हैं, जो मतलब सिर्फ लड़कियाँ होती हैं, उनसे रिक्वेस्ट करते हैं, फैमिलीज़ के साथ चिपकने की कोशिश करते हैं तो प्लीज़ आप हमें साथ ले जाएँ, आप हमें हमारी एंट्री करवा दें। तो इस तरह ये जो बाहर गार्ड्स खड़े होते हैं, इस बारे में कोई लेते नहीं है, कोई भी स्टेप नहीं लेते हैं इस हवाले से।
मतलब आप ये कहना चाह रही हैं कि अगर वहाँ पे कुछ अल्लाह ना करे कुछ गलत भी हो जाए तो वहाँ की जो सिक्योरिटी है वो ये कहेगी कि इनको आखिरी बार आप इंजॉय करने।
हाँ, डेफ़िनेटली ज़ाहिर है आज तो मैं थी, कल मैं थी और मेरे साथ ये हुआ, अल्लाह ना करे वहाँ पे किसी बच्ची हो जाता है, कोई प्रॉब्लम हो जाती है, तो क्या मतलब है ये लोग कहेंगे कि इसको शो एंजॉय करने दो, देन फिर ये इसकी हम एंट्री बैन करेंगे या फिर हम इसको पुलिस के हवाले करेंगे। तो मतलब मुझे सबसे ज़्यादा हैरानगी इस बात पे है और गुस्सा भी है, शदीद गुस्सा है कि मैं सिर्फ बोली हूँ, मेरे साथ ये हुआ है, मैं बोल रही हूँ, पता नहीं कितनी लड़कियाँ चुपचाप बर्दाश्त कर लेती हैं इस चीज़ को और वहाँ पे उनके साथ क्या क्या होता होगा। मेरे साथ तो ये हुआ, वहाँ पे और लोगों के साथ क्या क्या होता होगा। और सिक्योरिटी जो है, सिक्योरिटी सिर्फ कि हमारी बदनामी ना हो और इस वजह से वो जो है उन्होंने ये हरकत कर दी है और बिल्कुल भी मैम साइड पे आ जाएँ आप, हम देख लेंगे, ये किया वो। तो बाद माफ़ी मांग रहा था, मैंने उसे माफ़ करने का बिल्कुल भी मूड नहीं था, लेकिन सिक्योरिटी जो थी, क्योंकि एक बंद कमरा, बैक साइड पे बंद कमरा टाइप ही था और हम लड़कियां थी, हमारे साथ कोई जेंट्स नहीं था, जिसकी वजह से गुस्सा तो मुझे शदीद आ रहा था, लेकिन मैं चुप करके बाहर आ गई और वो पीछे तक मेरे साथ लटकता हुआ आया, मैम मेरा नाम ये है, प्लीज़ मेरे लायक कोई खिदमत हो तो बताइएगा, मैं ज्वेलरी का काम करता हूँ। और मैंने उसे सिर्फ यही लाइन कही थी कि दफ़ा हो जाओ, मैं तुम्हारी शक्ल से भी नफ़रत करती हूँ। और सिक्योरिटी गार्ड फिर दोबारा आए थे कि वो कह रहे थे कि आप पीछे हट जाओ, इन्हें तंग मत करो। मतलब आ, मैं तो निकल आई थी वहाँ पे क्योंकि टाइम काफ़ी हो गया था और पीछे से लड़कों के साथ जहाँ तक मुझे पता चला कि वो मूवी एंजॉय की है उन्होंने, लेकिन दरमियान में छोड़ के चले गए।
मतलब इंजॉय किए, उनको अंदर जाने दिए कि आप आखिरी बार इंजॉय करें, जाएँ, कोई मसला नहीं है मतलब यहाँ।
जी बिल्कुल, हाँ बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही है। आ, कैमरे चेक कर लें, जगह जगह पे कैमरे लगे हैं, सब कुछ नज़र आएगा कि मैं वहाँ पे कितनी देर अकेली।
मतलब उनको अपना ये था कि आप जो है हमारे साथ साइड पे आके बात करें, कहीं ये हंगामा जो पब्लिक देख लेगी तो उनको पता चल जाएगा कि हमारे मॉल में क्या क्या होता है।
हाँ जी बिल्कुल ऐसा ही था।
कि मतलब कि साइड पे ले जाना चाह रहे थे, मामले को दबाना चाह रहे थे। मैं वहाँ पे कैमरे अगर चेक किए जाएँ तो मैं वहाँ पे कितनी देर तक अकेली उनके साथ लड़ती रही, वहाँ पे बोलती रही मैं।
अल्लाह ना करे वहाँ पे आपको कुछ हरास कर लेते, कुछ कर लेते, तो इसका ज़िम्मेदार कौन होता?
कोई भी ज़िम्मेदार नहीं होता। ये काफ़ी लोग थे वहाँ पे, कोई एक बंदा पब्लिक में से या इधर उधर में से कोई स्टाफ का कोई एक बंदा कितनी देर तक वहाँ पे नहीं आया और मैं अकेली खड़ी वहाँ पे बोलती रही।
आपको क्या लगता है क्या होना चाहिए?
होना क्या चाहिए सबसे पहले तो जो सिक्योरिटी गार्ड है, जिन्होंने कहा है कि एंजॉय करना है, उन पे सख्त एक्शन लेना चाहिए और दूसरा लड़कों की ये बिल्कुल एंट्री बैन कर देनी चाहिए। मेरे ख्याल से सातों दिन जो हैं फैमिली डेज़ कर देने चाहिए, इन लड़कों को बिल्कुल भी एंटर नहीं होने देना चाहिए। तो ताकि मेरे साथ तो बहुत कम हुआ, शायद कल को किसी और बच्ची के साथ कुछ ज़्यादा ना हो जाए।
डेफिनेटली। जी नाज़रीन, हम बात कर रहे थे emporium mall की। Emporium mall जाती है, वहाँ पे इनके साथ क्या क्या होता है वो आपने इन्हीं की ज़ुबानी सुनी। वहाँ पे एक लड़का आता है, इनसे जो है एक पॉर्न स्टार की बात करता है कि फ़लाँ की मूवी लगी है कि क्या आप हमारे साथ वो चलेंगी देखने या E T C blah blah blah, वो जो आपने वीडियोज़ में देख ली। कहने का मकसद सिर्फ ये है कि इस तरह के मॉल्स में पहले हम मार्केट्स में जाते थे, हम बाज़ार में जाते थे कि अब हमने वहाँ पे जाना इसलिए बंद कर दिया कि हम वहाँ पे सेफ़ और सिक्योर फील नहीं करते। वहाँ पे लफंगे होते हैं, लोफर होते हैं, जो कभी दुपट्टा खींच लेंगे लड़की का, कभी कुछ बोल देंगे, कभी सीटी मार देंगे। लेकिन हम लोग ये सोच के चुप हो जाते, खामोश हो जाते कि हमारे माँ बाप की इज़्ज़त है, हमारे भाई की इज़्ज़त है, हमारी इज़्ज़त है। अगर हमने इससे कोई थोड़ा सा फड्डा लिया या इससे बात की कि तुम्हारी जुर्रत कैसी हुई है, तो ये लोग बढ़ जाएंगे, हमारी वीडियो बनेगी, वो वायरल होगी और लोग देखेंगे हाँ इस लड़की के साथ ये हुआ है, तो हमारी आने वाली ज़िंदगी जो है वो बड़ी डिफ़िकल्ट हो जाएगी। लेकिन आजकल की जो लड़कियां हैं वो भी ये सोच रखती हैं, बट इनके जैसी एक ओपन माइंड लड़की ये सोच नहीं रखती। ये ये सोचती हैं कि इसको अगर आज हमने नहीं दबाया तो ये कल को और ज़्यादा बढ़ेंगे। जिस तरह ये बात करती कि वो लड़का कह रहा था कि मेरे मुंह से निकल गए, मुंह से तब अल्फाज निकलते हैं जब आपकी रोज़मर्रा की रूटीन में भी यही लैंग्वेज हो, आप किसी से इस तरह बात करते हो। ऑफ कोर्स अगर आपके घर की परवरिश अगर आपके घर वाले अच्छी करेंगे तो आपके मुंह से ऐसी चीज़ें निकलेंगी नहीं। और मैं आ, मुझे शर्म आ रही है ये बात करते हुए कि ये वाक़या emporium mall में हुआ है और आज से दो महीने पहले भी ये बात हुई थी। इनकी सिक्योरिटी इतनी ही गंदी है कि अब उस मॉल में जाने का दिल भी नहीं करता। बराए मेहरबानी अपनी सिक्योरिटी जो है वो ठीक करें, नहीं तो अदरवाइज़ इनके जैसी और भी लड़कियां उठेंगी जो ठीक करवा सकती हैं और इनको आता भी है अच्छे से। इसके साथ मुझे इजाज़त दें, अल्लाह के बाद।